हेलो बच्चों, good morning. Future zone class के इस प्लेटफॉर्म पे आप सबों का स्वागत है। आज इस प्लेटफॉर्म से हम फिजिक्स में बहुत ही इम्पोर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक डील करने चल रहे हैं। टॉपिक है absolute refractive index and relative refractive index. Video start करने से पहले हम एक चीज़ बोलेंगे कि लाइट में रिफ्रैक्शन में बच्चे कंफ्यूज होते हैं, कभी कहीं देख लेते हैं कि Refractive index एक से कम नहीं हो सकता है, कभी देख लेते हैं एक से कम हो सकता है, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन मिसकंसेप्शन के कारण आता है। तो पूरा वीडियो ढंग से बारीकी से समझे, बहुत मज़ा आने वाला है। आज का छोटा सेशन होगा बट मज़ेदार होगा। रिलेटिव Refractive index और एब्सोल्यूट Refractive index है क्या, जरा समझेंगे। जैसे अगर हम बात करें डेंसिटी के बारे में, मास डेंसिटी, मास डेंसिटी नाम आते दिमाग में एक चीज़ आता है कि चलो मैसिव मतलब किसी का डेंसिटी कम या ज़्यादा होने का मतलब सेम वॉल्यूम में ज़्यादा मास या कम मास। बट यहाँ Refractive index एक्चुअली उस मीडियम का, उस मीडियम मतलब जिस मीडियम से हम लाइट क्रॉस करा रहे हैं, मीडियम डेफिनेटली कौन सा होगा, ट्रांसपेरेंट मीडियम होंगे। क्योंकि ट्रांसलूसेंट और ओपेक्स मीडियम में हम लाइट को क्रॉस ही नहीं करा पाएंगे, then उसका ऑप्टिकल एक्टिविटी हम चेक ही नहीं करने चल रहे हैं। तो अपना मेन मोटो है वैसे मीडियम जो कि ट्रांसपेरेंट मीडियम है, जिससे लाइट आ जा सकती है, जिसको आप हिंदी में बोलते हो पारदर्शी मीडियम। ओके, तो जैसे मान लो थोड़ी देर के लिए यहाँ पर कुछ एयर है और यहाँ पर कोई मीडियम है, थोड़ी देर के लिए हम कह देते हैं ग्लास है, और एयर और ग्लास के बीच का ये सेपरेटर लाइन है। आप रिफ्रैक्शन में पढ़े होंगे कि जब भी किसी लाइट को हम एक पार्टिकुलर एंगल पे लाते हैं तो वो अपने एक्चुअल पाथ से डेविएट हो जाता है। अगर रेयरर से डेंसर में आता है तो डेविएट होकर कहाँ आते हैं, नज़दीक। अगर ये रेयरर है और ये डेंसर है। आप ये भी जानते हो कि अगर डेंसर से रेयरर में लाते हो तो ओरिजिनल पाथ से दूर भागता है, ये भी जानते हो। और जब नॉर्मली लाते हो जीरो डिग्री पर तो बिना डेविएशन के सीधे निकल जाता है। और जहाँ तक मैं आप लोगों का टेंथ का डेफिनेशन गलत हो जाता है, टेंथ में रिफ्रैक्शन को डिफाइन करते थे कैसे, When a light ray passes from one medium to another medium, then it deviates from its original path, but there is no deviation here, but it is also a refraction. तो हम लोग यहाँ पर रिफ्रैक्शन डील नहीं कर रहे हैं, रिफ्रैक्शन हम लोग ऑलरेडी डील कर चुके हैं। हम लोगों को यहाँ डील क्या करना है, Refractive index क्या होता है। तो Refractive index एक्चुअली किसी भी ट्रांसपेरेंट मीडियम का वो पैरामीटर है जो दिखाना चाहता है कि उसमें लाइट का स्पीड कितना कम या ज़्यादा होने वाला है किसी दूसरे मीडियम के रेस्पेक्ट में या फिर एयर के रेस्पेक्ट में। तो किसी मीडियम का अगर एब्सोल्यूट Refractive index ज़्यादा है मतलब उसमें लाइट का स्पीड कम होने वाला है। कैसे? तो पहले इसको डिफाइन करो। It is defined as defined as the ratio of speed of light in air. Air को ही यहाँ वैक्यूम का सेंस बताता है। वैक्यूम का मतलब यही मत समझ लेना कि एयर निकाला हुआ जगह, air means vacuum. The, the ratio of speed of light in air to that of any medium is called absolute refractive index. Refractive index of that medium, of that medium. Clearly आप म्यू को डिफाइन करोगे, it is denoted by mu, it is denoted by mu. Absolute refractive index को हम लोग डिनोट करते हैं म्यू से। दैट is, आप लिखना चाहो तो म्यू is equal to क्या होगा, speed of light, speed of light in air by speed of light in that medium. That is mu is equals to V air by V medium. एक चीज और आप जानते हो कि एयर में स्पीड, लाइट का स्पीड कितना होता है, three into ten to the power eight metre per second. आप ऐसे भी डाल सकते हो we by medium, but इन चीज़ों को आप लिखो नहीं, कभी-कभी ये वैल्यू भी थोड़ा बहुत कम कर देता है। तो म्यू क्या निकल गया, velocity of light in air by velocity of light in medium. Light का वेलोसिटी है speed of light in air, speed of light in medium. अब देखो म्यू सेम फिजिकल क्वांटिटी का रेशियो है, ऊपर भी स्पीड नीचे भी स्पीड। म्यू का यूनिट क्या आएगा, unitless. Mu is a unitless, unit and dimensionless physical quantity. कारण क्या है, because it is the ratio of, it is the ratio of same physical quantity. Okay, आप एक और चीज देख सकते हो, इतना पहले आप करो तो अभी आपने देखा mu is equal to V air by V medium. Okay, velocity of light in air is maximum and it is nearly equal to 3 into ten to the power 8 meter per second. Okay, ये वैल्यू अपना क्या है, कांस्टेंट है, approximately 3 into ten to the power 8 metre per second. Means कह सकते हैं mu is inversely proportional to V medium, inversely proportional to V medium. अब आप यहाँ से म्यू का मतलब समझ सकते हो कि किसी मीडियम में अगर लाइट का स्पीड ज़्यादा है मतलब डेफिनेटली म्यू उसका कम पड़ जाएगा, और किसी में वेलोसिटी कम है तो समथिंग बाई कम नंबर म्यू क्या हो जाएगा, ज़्यादा। म्यू का भी के साथ इन्वर्सली रिलेशन जा रहा है, that is higher the value of mu comma lower will be speed of light and vice versa. मतलब अगर म्यू का वैल्यू ज़्यादा होगा तो स्पीड कम होंगे, और अगर स्पीड ज़्यादा होगा तो म्यू का वैल्यू कम होगा। दोनों एक दूसरे का इन्वर्स रिलेशन होल्ड करवाता है। आल्सो आप एक चीज़ और जानते हो, वेव में पढ़े हो, वेलोसिटी is equal to क्या होता है, frequency into wavelength. Speed of wave is equal to frequency into wavelength. Frequency into wavelength होता है स्पीड। एक और पॉइंट आप जानते हो, अगर नहीं जानते हो तो नोट करो, लाइट का फ्रीक्वेंसी बेसिक कैरेक्टर होता है during refraction, reflection, polarisation, interference. चाहे आप जो कुछ भी काम कर दो, एक बार किसी सोर्स से लाइट इनिशिएट हो गए उसका फ्रीक्वेंसी कभी चेंज नहीं करता है, चाहे उसको आप रिफ्लेक्ट कराओ, रिफ्लेक्ट कराओ, पोलराइज कराओ, इंटरफेरेंस कराओ या जो कुछ भी कराओ, फ्रीक्वेंसी फिक्स्ड होते हैं। हम यहाँ कह सकते हैं since frequency of light remains constant या remains same during refraction, during refraction. चूंकि अभी हम रिफ्रैक्शन पढ़ रहे हैं इसलिए टर्म यूज किए हैं रिफ्रैक्शन, बट आप ध्यान रखेंगे कि refraction, reflection, polarisation, diffraction, interference, जितना भी फिनोमेना होता है लाइट से रिलेटेड, सब में लाइट का फ्रीक्वेंसी क्या होता है, सेम होता है, किसी एक पार्टिकुलर लाइट का। अब अगर फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट है, फ्रीक्वेंसी आपका कांस्टेंट है, तो क्या V directly proportional to lambda, V directly proportional to lambda, इसलिए आपका जो म्यू था, चूंकि आप जो म्यू डिफाइन किए थे, क्या किए थे, V air by V medium, तो इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, frequency of light into wavelength in air by frequency of light into wavelength in medium. Frequency से फ्रीक्वेंसी कैंसिल, तो हमें ये भी रिजल्ट मिल सकता है lambda in air by lambda in medium, मतलब लाइट का वेवलेंथ इन एयर और लाइट का वेवलेंथ इन मीडियम का रेशियो भी हम म्यू डिफाइंड कर सकते हैं। I hope it is clear. अब आप गौर से देखो, यहाँ पे एक्सपेरिमेंटली म्यू का वैल्यू हम किसी भी मीडियम में जाके निकाल सकते हैं, क्योंकि भी एयर अपने को पता है, भी मीडियम निकालना है, और भी मीडियम हम आराम से किसी मीडियम में जाके लाइट डालेंगे, कितना देर में कितना दूर गया ऑब्जर्व करेंगे, स्पीड निकाल के दे देंगे। तो उस मीडियम में हम स्पीड निकाल करके आराम से डिवाइड करेंगे और म्यू निकाल सकते हैं। तो याद किया जाता है, इन चीज़ों को आप लिख लो। और म्यू ग्लास, ग्लास का म्यू फिक्स्ड होता है three by two, mu water ये भी फिक्स होते हैं four by three, mu diamond ये भी फिक्स होते हैं टू पॉइंट फोर टू, और म्यू एयर, म्यू एयर ये भी फिक्स होता है वन, एयर का म्यू वन होता है। इतना भी आप डाल सकते हो। यहाँ तक पहुँच गए। एक और चीज़ आप लिखते चलो, बहुत ही काम का चीज़ बता रहे हैं। एक चीज़ आप जानते हो, velocity of light in air is always greater than equal to velocity of light in any medium. किसी भी मीडियम में जाकर आप देखो तो उसका स्पीड, उसका स्पीड मतलब उस मीडियम में लाइट का स्पीड हमेशा एयर के रेस्पेक्ट में कम ही होता है। मीन्स लाइट का speed in the air maximum होता है। अगर भी एयर, भी एयर इन मतलब what, air में लाइट का स्पीड, ये मत समझ लेना कि एयर का स्पीड, भी एयर मतलब velocity of light in air always greater होगा किसी मीडियम से, चाहे वो मीडियम पानी हो, बट ये मीडियम सब कैसे होंगे, ट्रांसपेरेंट, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट।
तो V air by V medium अगर करोगे ये वैल्यू क्या हो जाएगा, greater than equal to one. और V air by V medium क्या आप जानते हो, अभी देखे हो म्यू, म्यू का वैल्यू हमेशा greater than equal to one आएगा। कभी भी किसी भी मीडियम में एब्सोल्यूट Refractive index का वैल्यू एक से कम नहीं आ सकता है। सबसे कम आएगा तो कब आएगा, एयर में आएगा, जब एयर का एयर मीडियम भी एयर हो जाए और विथ रेस्पेक्ट टू एयर तो हम निकालते ही हैं, then भी एयर और भी एयर बराबर हो जाएँगे, म्यू का वैल्यू वन आएगा। अदरवाइज किसी भी मीडियम में जा करके आप चेक करो, म्यू का वैल्यू क्या आएगा, एक से ज़्यादा ही आएगा। आप गौर से देखो, क्योंकि ये क्वेश्चन तो ऐसे नहीं पूछना चाहिए, बट कभी कानूनी करने की कोशिश करें तो पूछ सकता है। क्या, जैसे आप सारे मीडियम डिस्कस कर रहे हो लाइट के लिए, कौन सा, ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट मीडियम में ही लाइट फ्लो करती है, ओपेक मीडियम में कोई लाइट नहीं फ्लो करेगा। जैसे ईंट, पत्थर, जो भी लकड़ी, दीवार, कुछ भी आप डाल दो, बुक, तो वहाँ से लाइट तो क्रॉस करेंगी नहीं। तो अगर लाइट क्रॉस नहीं करेंगी तो हम मानते हैं कि ज़बरदस्ती अगर क्रॉस करती है तो वेलोसिटी कितना होगा, विथ जीरो। तो अगर speed of light in opaque substance is zero और आप म्यू क्या डिफाइन करते हो, V air by V medium, और मीडियम में अगर स्पीड जीरो हो जाए, समथिंग बाय जीरो, क्या नंबर आ जाएगा, इन्फिनिटी। अगर कोई पूछे कि ओपेक सबस्टांस के लिए, जिसको आप बोलते हो अपारदर्शी, ओपेक सबस्टांस के लिए Refractive index कितना आना चाहिए, इन्फिनिटी। ये क्वेश्चन आप एक राइज करवा सकता है आपसे, क्लियर। तो ये रहा relative, sorry absolute refractive index के बारे में हर एक इंफॉर्मेशन, और ये तीन चार डाटा आप याद कर लोगे, ये याद करने का चीज़ होता है। ओके, अब हम आते हैं relative refractive index. Relative refractive index क्या होता है। अब यहाँ पे रिलेटिव का मतलब आप जानते हो, relative speed, relative acceleration, relative force, relative motion, एक के रेस्पेक्ट में किसी दूसरे का। तो एक मीडियम के रेस्पेक्ट में किसी दूसरे मीडियम का आप Refractive index निकालना क्या कहलाता है, रिलेटिव Refractive index. इसको हम लिख सकते हैं the refractive index, R I means refractive index, कौन सा, एब्सोल्यूट। The refractive index, ऐसे लिखो absolute, absolute refractive index of one medium with respect to another is called relative refractive index. Relative Refractive index, clear. जैसे इसका एक सिंबल आता है, जैसे स्पीड में आप देखते हो ना कि वी ए बी का मतलब है क्या होता है, speed of A with respect to B. तो यहाँ भी कुछ सिंबल आता है, जैसे हम ऐसे लिख रहे हैं म्यू वन टू और एक ही सिंबल है म्यू वन टू, एक ही चीज़ लिखा हुआ है म्यू वन टू और म्यू इधर वन इधर टू। इसका मतलब है refractive index of first medium with respect to second medium, refractive index of first medium with respect to, with respect to second medium. अच्छा, और अगर हम डाल दूं म्यू टू वन और म्यू टू वन, एक ही सिंबल है, बस सिंबल दिया गया है, इसमें ज़्यादा कोई कन्फ्यूजन वाली बात नहीं है, आपको इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। इसको क्या बोलेंगे, Refractive index ऑफ सेकेंड, पहले जो होता है उसको बोलते हैं refractive index of second medium with respect to first medium. Okay, and it is defined as, and it is defined as, defined as, अगर हम डिफाइन कर रहे हैं म्यू वन टू या फिर म्यू वन टू, एक ही चीज़ लिखा हुआ है, इसका वैल्यू आएगा mu one by mu two, and mu two one या फिर म्यू टू वन इस सिंबल में इसका वैल्यू है mu two by mu one. जिसके रेस्पेक्ट में डिफाइन करते हैं वो नीचे बेस में आ जाता है। ये क्या है, relative mu one by mu two, पूरा ये जो टर्म है इसको क्या बोल रहे हैं, relative refractive index of first medium with respect to second medium, relative refractive index of second medium with respect to first medium. Clear. अब आप यहाँ गौर से देखो, एब्सोल्यूट वैल्यू अभी आप क्या लिखे हो कि always greater than equal to one लिखे हो, बट रिलेटिव वैल्यू चूंकि यहाँ पर अगर मान लो कि निकालते हो, हम एग्जाम्पल से दिखा रहे हैं, एग्जाम्पल हमें निकालना है म्यू जी डब्ल्यू, मतलब ग्लास का वाटर के रेस्पेक्ट में। Mu g W means what, mu g by mu W. Mu glass आप देख लो आपके पास है three by two divided by four by three, means three by two into three by four, nine by eight. Mu g W कितना निकल गया, नाइन बाई एट। एंड आप निकालो mu W g, mu W g मतलब mu water by mu glass. Mu water कितना जानते हो, फोर बाई थ्री।
Four by three divided by three by two means four by three into two by three, value आ गया एट बाई नाइन। एक बार आ रहा है ग्लास के रेस्पेक्ट में वाटर का वैल्यू, सॉरी ग्लास का वैल्यू वाटर के रेस्पेक्ट में, ग्लास का वैल्यू वाटर के रेस्पेक्ट में नाइन बाई एट, तो वाटर का वैल्यू ग्लास के रेस्पेक्ट में एट बाई नाइन। मीन्स ये वैल्यू एक से कम या ज़्यादा हो सकता है, बट एब्सोल्यूट वैल्यू हमेशा एक से ज़्यादा या सबसे कम एक के बराबर होता है। तो ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Relative refractive index may be lesser or greater than 1, may be lesser or greater than 1। एक से कम या ज़्यादा रिलेटिव वैल्यू हो सकते हैं, बट एब्सोल्यूट वैल्यू, हम बार बार कह रहे हैं, एब्सोल्यूट वैल्यू कभी भी एक से कम नहीं आ सकता है, जब भी होगा वो एक से ज़्यादा होगा। रिलेटिव वैल्यू एक से कम आ सकते हैं, एक से ज़्यादा भी आ सकता है। एक चीज़ और, एक से कम तो आ सकते हैं बट निगेटिव नहीं, कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता है, हमेशा वैल्यू पॉजिटिव होगा, मतलब जीरो से एक के बीच आ सकता है। ओके, तो ये रहा आपका हर एक कंफ्यूजन दूर करने वाला video, relative and absolute refractive index. क्या होता है Refractive index और इसका हम यूज करते कहाँ हैं। किसी मीडियम का Refractive index ज़्यादा है मतलब उस मीडियम में लाइट का स्पीड कम है। तो केवल ऑप्टिकल डेंसिटी को, मतलब कोई मीडियम ऑप्टिकली कितना एक्टिव है, कितना डेंस है, इसी चीज़ को मेजर करने के लिए एक टर्म डिफाइन किया गया, कौन चीज़, Refractive index. I hope काम का वीडियो रहा हो, बिल्कुल काम का होगा। आप इस चीज़ों को ढंग से देखें। फिर मिलते हैं next class, next topic. Okay, bye.